दोस्तों, ये वीडियो MA के रेगुलर और प्राइवेट के स्टूडेंट्स के लिए होने वाली है। MA किन किन subject से आप लोग कर सकते हैं, MA रेगुलर और MA प्राइवेट किन किन subject से किया जा सकता है। दूसरा, MA में कितनी subject होती हैं, MA में आपको कितनी subject पढ़नी होती हैं रेगुलर में और कितनी subject पढ़नी होती हैं प्राइवेट में। तीसरा, MA प्राइवेट में कितने paper hote hain और रेगुलर में कितने paper hote hain, ठीक है, दोनों आपको हम बताएंगे। और अगला यह है कि MA रेगुलर प्राइवेट का paper कितने नंबर का होता है, कितने नंबर पर आप लोग पास होते हैं, MA में पास होने के लिए कितने नंबर चाहिए होंगे रेगुलर में और प्राइवेट में, ठीक है। तो MA जो भी छात्र रेगुलर से करना चाहते हैं उनके लिए भी है, और जो छात्र प्राइवेट से कर रहे हैं या फिर करना चाहते हैं उनके लिए भी यही वीडियो है। काफ़ी इंपॉर्टेंट ये वीडियो रहने वाली है। विद प्रूफ के साथ में हम आपको दिखाएंगे कि MA किन subject से होता है, कितनी subject होती हैं, कितने paper hote hain, कितने नंबर का paper होता है और कितने नंबर पास होने के लिए लाने होते हैं, ठीक है। इसका हम आपको एक प्रूफ भी दिखाएंगे। तो ध्यान से आप लोग स्क्रीन पर देखेंगे, हम ऑनलाइन वेबसाइट पर हैं, यहाँ से MA के फॉर्म भरे जा रहे हैं, ठीक है। MA के ऑनलाइन फॉर्म यहाँ से भरे जा रहे हैं। अब प्रूफ के साथ मैं आपको बताऊंगा कि MA में कितने subject hote hain, कितने paper hote hain और किन किन subject से आप लोग MA कर सकते हो रेगुलर से और प्राइवेट से। ध्यान से आप लोग स्क्रीन पर देखें, हम ऑनलाइन वेबसाइट पर हैं। यहाँ पर आपको दिख रहा होगा subject, तो MA का ये फॉर्म है, हम subject सेलेक्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको क्लियर कर दूं कि MA आप लोग कोई एक subject से कर सकते हो, रेगुलर से भी और प्राइवेट से भी, ठीक है। किसी भी एक subject से आप MA कर सकते हो, कोई एक subject पढ़नी होती है आपको MA में, ठीक है। ध्यान से आप लोग सुन लें। दूसरा, MA किन किन subject से कर सकते हैं, तो MA आप defence studies, economics, education, English, इसके अलावा और subject हैं Hindi, history, mathematics, philosophy, political science, इसके अलावा संस्कृत, सोशलॉजी, उर्दू। तो ये subject हैं MA की और ये subject हैं प्राइवेट के लिए। MA प्राइवेट आप इन subject से कर सकते हो। सिंपल भाषा में कहूँ तो MA आप लोग प्रैक्टिकल subject को छोड़कर किसी भी subject से कर सकते हो प्राइवेट से। तो ये तो बात हुई प्राइवेट की, प्राइवेट आप किन किन subject से MA कर सकते हैं। अब बात करें रेगुलर की, तो ध्यान से आप लोग देखें, रेगुलर से आप MA उन्हीं subject से कर सकते हैं जो subject आपके पास ग्रेजुएशन लास्ट ईयर में होंगी। मान लीजिए ग्रेजुएशन में आप लोग बीए कर रहे हैं, ठीक है, तो बीए लास्ट ईयर में जो दो subject रही आपके पास थी उनमें से किसी एक subject से आपको MA करना होगा। अगर बीए की जगह बीएससी या फिर बीकॉम कर रहे थे रेगुलर से, तो किसी भी subject से MA कर सकते हो, जिस subject से चाहो। अगर ग्रेजुएशन में बीए था तो लास्ट ईयर में जो subject थी आपके पास उनमें से किसी एक subject से आपको MA करना होगा रेगुलर से, जबकि प्राइवेट से जिस subject से आप लोग चाहो उस subject से MA कर सकते हो, केवल प्रैक्टिकल subject को छोड़कर, ठीक है। तो I hope कि आपको क्लियर हो गया होगा किन किन subject से MA कर सकते हैं प्राइवेट से और रेगुलर से।
अब बात कर लेते हैं कि MA me kitne paper hote hain. तो मान लीजिए कि आप लोग MA इकोनॉमिक्स से करना चाहते हैं तो यहाँ पर हम इकोनॉमिक्स सेलेक्ट करते हैं। अब सेलेक्ट करने के बाद में यहाँ पर जितने पेपर आपको देने होंगे सारे आपके सामने आपको दिख रहे होंगे। Paper one micro economics, paper two macro economics first, paper third quantitative methods, paper fourth object optional है। यहाँ पर एक सेलेक्ट करने के लिए आ रहा है, बाकी तीन पेपर नीचे भी हैं। तो ये पेपर पढ़ने होंगे आपको MA फर्स्ट ईयर में इकोनॉमिक्स अगर आप लोग subject लेते हो तो। अब इकोनॉमिक्स के अलावा अगर आप लोग हिस्ट्री से करते हो MA, तो हिस्ट्री में भी आपको इस यूनिवर्सिटी के अंदर सात पेपर देने होंगे, ठीक है। सातवां पेपर ऑप्शनल है, एक पेपर आपको यहाँ से लेना होगा। तो इस यूनिवर्सिटी के हिसाब से आपको सात पेपर देने हैं फर्स्ट ईयर में। और जो आपकी और यूनिवर्सिटी है, कुछ और यूनिवर्सिटी के भी मैं आपको प्रूफ दिखा देता हूँ। और ये आपके सामने एक और यूनिवर्सिटी का प्रूफ है, यहाँ पर MA सोशोलॉजी से किया गया है, MA सोशोलॉजी का ये फॉर्म है। यहाँ पर आप देखेंगे दो पेपर कंपलसरी हैं, ये ऑलरेडी सिलेक्ट हैं। इसके बाद में सिलेक्ट एनी टू, इन पेपरों में से कोई दो पेपर और सिलेक्ट करने थे, तो टोटल चार पेपर इस यूनिवर्सिटी में देने थे MA सोशोलॉजी में। प्राइवेट की यहाँ पर बात किया है, ठीक है। M A sociology private first year में इस यूनिवर्सिटी के अंदर चार पेपर होते हैं। और अभी जो मैंने आपको दिखाया है उस यूनिवर्सिटी के अंदर किसी कोर्स किसी subject में छः होते हैं, किसी subject में सात होते हैं। तो पेपर जो होते हैं वो एग्जैक्ट एक एक ही सेम नहीं होते हैं हर यूनिवर्सिटी में, ठीक है। किसी यूनिवर्सिटी में एक subject के चार पेपर होते हैं, किसी में पाँच होते हैं, किसी में छः होते हैं, किसी में सात होते हैं, ठीक है। तो पेपर का बिल्कुल कंफर्म नहीं है कि पाँच ही होंगे या छः होंगे, यूनिवर्सिटी के पर डिपेंड करेगा कि पेपर कितने हैं, कितने पेपर आपकी यूनिवर्सिटी के अंदर पढ़ाए जा रहे हैं। फिलहाल मैं इस यूनिवर्सिटी की बात करूँ तो इस यूनिवर्सिटी में MA history, sociology, political science इन subject में चार चार पेपर ही हैं थ्योरेटिकल, जिसमें आपको रिटर्न एग्ज़ाम देना होगा, ठीक है। और जो मैंने अभी आपको प्रूफ दिखाया था उसमें छः पेपर भी थे, सात भी थे, ठीक है। तो पेपर कम ज़्यादा हो सकते हैं, यूनिवर्सिटी पर ये डिपेंड करता है कि पेपर कितने होंगे। अब रेगुलर में हिस्ट्री में कितने पेपर होते हैं आप लोग स्क्रीन पर देखें। ये M A first year first semester का एग्ज़ाम फॉर्म में भरा हुआ है, हिस्ट्री यहाँ पर subject है। तो M A first year first semester history में पाँच पेपर होते हैं टोटल। चार आप लोग यहाँ पर देख रहे होंगे थ्योरेटिकल हैं और एक आपका प्रैक्टिकल है, एक वाइवा टाइप का है। तो पाँच पेपर होते हैं रेगुलर में। और यूनिवर्सिटी पर डिपेंड करेगी यूनिवर्सिटी के अंदर कितने पेपर पढ़ाए जा रहे हैं, किसी में छः भी हो सकते हैं, किसी में सात भी हो सकते हैं रेगुलर में भी, ठीक है। तो पेपर ये कंफर्म नहीं है कि पेपर कितने होंगे, किसी में चार हो सकते हैं, किसी में पाँच पेपर हो सकते हैं, किसी यूनिवर्सिटी के अंदर छः पेपर हो सकते हैं। तो तो I hope कि आपकी ये तीन चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। पहला, MA किन subject से कर सकते हैं, तो MA प्राइवेट से प्रैक्टिकल subject को छोड़कर किसी भी subject से कर सकते हैं, ठीक है, क्योंकि प्रैक्टिकल subject MA में नहीं होती है। जबकि रेगुलर MA आप लोग उन्हीं subject से कर सकते हो जो आपके पास ग्रेजुएशन में लास्ट ईयर में होंगी। जो subject आपके पास बीए लास्ट ईयर में होंगी उन दो subject में से किसी एक subject से आप MA कर सकते हो। अगर ग्रेजुएशन में कोई और डिग्री थी, बीएससी बीकॉम वगैरह थी, तो आप लोग किसी भी subject से MA रेगुलर से भी कर सकते हो। दूसरा, MA me kitne subject होती हैं, तो MA रेगुलर और MA प्राइवेट में एक subject होती है, कोई भी एक subject पढ़नी होती है।
तीसरा, MA प्राइवेट में कितने paper hote hain? तो MA प्राइवेट में आपके पाँच paper भी होते हैं, छः भी होते हैं, सात भी होते हैं, यूनिवर्सिटी पर डिपेंड करता है, ठीक है। दूसरा, MA रेगुलर में कितने paper hote hain? तो रेगुलर में पाँच paper hote hain फर्स्ट ईयर में, ठीक है, फर्स्ट सेमेस्टर में, जिसमें कि चार आपके थ्योरेटिकल होते हैं जिसमें रिटर्न एग्जाम देना होता है और एक आपका वाइवा होता है, ठीक है। सेकंड सेमेस्टर में भी आपके पाँच ही paper hote hain, थर्ड सेमेस्टर में भी आपके पाँच ही paper hote hain, ठीक है। रेगुलर में पाँच पाँच paper hote hain और किसी यूनिवर्सिटी में कम ज़्यादा हो सकते हैं, ठीक है। ये मैंने एक यूनिवर्सिटी के बारे में आपको बताया था रेगुलर के बारे में, और यूनिवर्सिटी में कम ज़्यादा हो सकते हैं, ठीक है। ये पेपरों की संख्या होती है, पेपरों की संख्या जो होती है हर यूनिवर्सिटी में अलग अलग होती है, सेम नहीं होती है, ठीक है, ध्यान रखना इस बात का। अब जो लास्ट टॉपिक बचा है, MA रेगुलर और प्राइवेट का paper कितने नंबर का होता है और कितने नंबर पर पास होते हैं, इसको आप लोग बहुत ध्यान से देखेंगे, ठीक है। सभी छात्र यहाँ पर ध्यान से देखेंगे। पहले हम बात करेंगे रेगुलर की, ठीक है। चलो एक तरफ बात करते हैं रेगुलर की, एक तरफ बात करते हैं प्राइवेट की। तो रेगुलर में क्या होता है कि रेगुलर का paper आता है सौ मार्क्स का, ठीक है, जिसमें से आपके सत्तर मार्क्स होते हैं आपके थ्योरेटिकल paper के और प्लस तीस नंबर होते हैं आपके मिड टर्म एग्ज़ाम के, ठीक है। मिड टर्म एग्ज़ाम होता है हर सेमेस्टर में, तो ये होगा आपके सौ नंबर। प्राइवेट में क्या होता है कि सौ नंबर का थ्योरेटिकल paper होता है, कोई मिड टर्म नहीं है, कुछ नहीं है, ठीक है। सौ नंबर का आपका एक थ्योरेटिकल paper होता है। तो इस तरीके से होता है paper का डिवाइड रेगुलर और प्राइवेट में, ठीक है। बात करते हैं MA रेगुलर और प्राइवेट में पास होने के लिए कितने नंबर लाने होंगे। रेगुलर की बात करते हैं, प्राइवेट की बात करते हैं। तो देखिए रेगुलर और प्राइवेट दोनों में पासिंग मार्क्स इक्वल होता है। पासिंग मार्क्स होता है थर्टी सिक्स परसेंट, ठीक है। रेगुलर प्राइवेट दोनों में पासिंग मार्क्स थर्टी सिक्स परसेंट होता है। अब थर्टी सिक्स परसेंट किस तरह से होता है, तो मान लीजिए कि आपके पाँच paper हैं, पाँचों paper में आपको छत्तीस छत्तीस नंबर लाने होंगे, ठीक है। और टोटल जो बनेगा, मान लीजिए टोटल मैक्सिमम मार्क्स है आपका पाँच सौ नंबर होगा, तो पाँच सौ में से भी थर्टी सिक्स परसेंट नंबर लाने होंगे आपको पास होने के लिए। अगर किसी एक subject में आपके तीस इकतीस नंबर रह गए और बाकी सब में छत्तीस से ऊपर है, छत्तीस परसेंट तो बनना ही है, लेकिन एक subject एक paper में आपके नंबर छत्तीस से कम है तो आप लोग फेल हो जाएंगे, उसमें आपकी बैक लग जाएगी, ठीक है, फिर आप बैक का एग्ज़ाम देंगे। तो MA रेगुलर और प्राइवेट में पासिंग मार्क्स होता है छत्तीस परसेंट नंबर पर subject में और टोटल मैक्सिमम मार्क्स का। I hope कि आपको ये सब कुछ क्लियर हो गया होगा कि MA किन subject से किया जा सकता है, दूसरा MA me kitne subject होती हैं, MA प्राइवेट में कितने paper hote hain और रेगुलर में, और MA प्राइवेट रेगुलर का paper कितने नंबर का होता है और कितने नंबर पर पास होते हैं, सब मैंने आपको समझा दिया है। अगर कोई दिक्कत हो तो कमेंट करके पूछ सकते हैं, ठीक है। आप लोगों को MA किस मोड से करना है, रेगुलर से करना है या फिर प्राइवेट से करना है, और किस यूनिवर्सिटी के अंदर करना है, किस यूनिवर्सिटी के अंदर आपको एडमिशन लेना है MA में, आप लोग कमेंट करके अपनी यूनिवर्सिटी का नाम और अपने कोर्स, कोर्स टाइप का नाम, रेगुलर प्राइवेट और कोर्स का नाम और subject का नाम भी बता सकते हैं। अगर आपकी यूनिवर्सिटी में MA के एडमिशन हो रहे होंगे तो आपको हम बता देंगे। बाकी MA रेगुलर के एडमिशन कब होते हैं और प्राइवेट के एडमिशन कब होते हैं, अगर आपकी, आपको इसकी जानकारी चाहिए तो आप लोग बता सकते हैं। इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें, सभी दोस्तों में शेयर ज़रूर करें और इसी प्रकार की इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ के लिए इस चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कर लें। तो thanks for watching this video.